Sandhya's kitchen में एक नई Recipie देखने के लिए आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं शेयर कर रही हूँ Makar Sankranti special बंगाली पीठा, जिसे कि हम दूध पुली या Kheer पुली के नाम से जानते हैं। कई बार हम पीठा बनाते हैं लेकिन जब ठंडा हो जाता है तो ये कड़ा हो जाता है, सॉफ्ट बिल्कुल भी नहीं होता और दूध में डालकर बनाते समय भी टूट जाता है। तो आज का ये वीडियो देखने के बाद आपकी शिकायत बिल्कुल दूर होने वाली है। वैसे सर्दियों में इस तरह का पीठा खाने का मज़ा ही कुछ और है। मैंने बहुत से टिप्स दिए हैं जिसे अगर आप फॉलो करेंगे तो आपका भी पीठा एकदम परफेक्ट, नरम, मुलायम बनेगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आपके बहुत ही काम आने वाली है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए देख लेते हैं इस टेस्टी दूध पीठा को हम कैसे बनाते हैं। पीठा बनाने के लिए मैंने यहाँ कच्चा नारियल लिया है, उसे मैंने इस मशीन से ग्रेट कर लिया है। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी ग्रेट कर सकते हैं और अगर आपके पास ड्राई नारियल है तो आप उससे भी कर सकते हैं, लेकिन ये कच्चे वाले नारियल से बहुत टेस्टी बनते हैं। पीठा बनाने के लिए सबसे पहले हम नारियल की स्टफिंग तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में आधा कप गुड़ डालेंगे और 1/4 कप पानी। पानी के साथ जब गुड़ मेल्ट हो जाए तो एक उबाल आने पर फिर हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप मेजरिंग कप से कच्चा नारियल। इस समय गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखेंगे। अच्छी तरह मिलाएंगे गुड़ के साथ और फिर इसमें ऐड करेंगे 1 छोटा चम्मच देसी घी। घी की मात्रा इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे, अगर क्वांटिटी ज़्यादा में बना रहे हैं तो उस हिसाब से थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। ऐड कर रही हूँ 1 छोटा चम्मच इलायची का पाउडर। इसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर 3 से 4 चम्मच, नॉर्मल जो चम्मच होते हैं घर के उसी से डाल रही हूँ और अच्छी तरह मिला लेंगे। पाउडर दूध की जगह अगर आपके पास मावा है तो वो भी डाल सकते हैं। अब इस नारियल को अच्छी तरह इसके साथ मिलाते हुए चलाते रहेंगे। यहाँ मैं नॉर्मल गुड़ से बना रही हूँ, आप चाहे तो चीनी या खजूर के गुड़ से भी बना सकते हैं। खजूर के गुड़ से और भी टेस्टी लगता है।
2 से 3 मिनट तक पका लेंगे, पानी सोख लेने तक। थोड़ा सा नारियल चिपचिपा टाइप का होगा, आपको पता लग जाएगा देखकर। तो उस स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे। अब ये बिल्कुल तैयार है। एक प्लेट में निकालकर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जब तक नारियल ठंडा हो रहा है तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं। एक दूसरे कढ़ाई में डालेंगे मेजरिंग कप से 1 कप पानी और 1 पिंच नमक या एक छोटा चम्मच नमक, और इसमें ऐड करेंगे पिसा हुआ नारियल 1 टेबलस्पून। इससे क्या होगा कि जब हम चावल का डो बनाएंगे बहुत ही सॉफ्ट होगा, टेस्टी बनेगा। इस तरह से बनाएंगे, बनाने से ठंडा या बासी होने पर भी पीठा जो है सॉफ्ट बना रहेगा। ये छोटे छोटे टिप्स को अगर फॉलो करेंगे तो बनाते समय कभी भी खराब नहीं बनेंगे। जैसे ही अच्छी तरह उबाल आए, अब इसमें ऐड करेंगे 1 कप चावल का आटा डालकर 3 से 4 मिनट के लिए ढक्कन लगाकर रख देंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पे। 3 से 4 मिनट हो गए हैं। ये देखिए इस तरह का ये हो गया है और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। वैसे 1 कप पानी के साथ ये अच्छे बनते हैं, लेकिन चावल पे भी डिपेंड करता है पानी कितना डालना है। अगर आपको कम लगे तो गर्म पानी 1 से 2 चम्मच ऐड कर सकते हैं। एक प्लेट पे निकाल लेंगे और इसे गरम-गरम ही हाथों से मैश करना है। और यहाँ जो अगर हाथ में अगर आपको गरम लगे तो ठंडे पानी में हाथ डुबोए, फिर मैश करें। इस आटे को जितना ज़्यादा मैश करेंगे उतना ही सॉफ्ट बनेगा। अच्छी तरह स्मूथ डो बनाकर तैयार कर लेना है, जिससे कि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहे। जैसा हम रोटी का डो बनाते हैं ठीक उसी तरह 4 से 5 मिनट तक अच्छी तरह मैश कर लेना है। इस तरह का हो जाएगा। देखिए, एक गीले कपड़े से ढककर रख देंगे। ऐसा करने से डो सॉफ्ट बना रहेगा और बनाते समय दिक्कत नहीं होगी। एक नींबू के शेप का आटा लेकर गोल गोल पूरी की तरह बेल लेंगे।
चावल के आटा में डिप करेंगे और फिर इसे बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं। आप चाहे तो इसे हाथों से भी बना सकते हैं, जैसे हम गुजिया बनाते हैं ना, ठीक उसी तरह। आज मैं इस तरह के शेप से ही बना रही हूँ, मेरे पास थे तो मैं इसी से बना रही हूँ। ये किसी भी जगह आपको मार्केट में मिल जाएंगे, नहीं तो ऑनलाइन भी आपको मिल जाएंगे। पूरी के शेप में बेल कर इस तरह से रखकर इसमें थोड़ा नारियल को स्टफिंग करेंगे, फिर सील कर देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो ये फट जाएंगे। किनारों को आप डिज़ाइन भी बना सकते हैं अगर हाथ से बना रहे हैं तो, और बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं बनाए क्योंकि ये जो पीठा है ये थोड़ा छोटा बनाए तभी अच्छा लगता है। किनारों पे थोड़ा पानी लगाएंगे, उसके बाद इसको सील करेंगे। इस तरह के मशीन से बहुत इजीली फटाफट से बन जाते हैं और बहुत सुंदर बनते हैं। इस तरह से ये देखिए, इसी तरह से सभी को बना लेंगे। और एक मैं हाथों से बना रही हूँ, कटोरी का शेप देते हुए ऐसे राउंड शेप में हम बना लेंगे और फिर इसमें डालेंगे नारियल की स्टफिंग। साइड से पानी लगाकर इसको लॉक कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह का, इस तरह से बना लेंगे, बहुत ही अच्छा बनता है। आपको जिस तरह का भी डिज़ाइन आता है उस तरह का आप बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा छोटा साइज का बनाए तो अच्छा बनता है। और इसी तरह से मैंने सभी को बना लिया है। ये देखिए, इसे बनाकर ऐसे ही खुला ना रखें, एक गीला टॉवल उस पर रख के फिर इसको ढक कर रख दे तो ये सॉफ्ट बना रहेगा। एक दूसरे बर्तन में मैंने लिया है हाफ कप गुड़ और 1/4 कप पानी। इसे मेल्ट होने देते हैं। जैसे ही मेल्ट होकर उबलने लगे गैस को बंद कर देंगे। इस तरह से करने से दूध नहीं फटेंगे। गुड़ मेल्ट हो गया है और ये देखिए एक उबाल आ गया है। अब गैस को बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। गुड़ और पानी को सिर्फ मेल्ट करना है, कोई एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी। जब ठंडा हो जाए तभी हमें डालना है।
अब एक दूसरे पैन या कढ़ाई में ये दूध को लेंगे। मैंने यहाँ फुल फैट 1 लीटर दूध लिया है और इसे मीडियम फ्लेम पे रखकर गरम करेंगे। हल्का गरम होने पर हाफ कप मिल्क पाउडर डालेंगे और लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे के तले से चिपक जाएंगे। और मिल्क पाउडर जब भी डालें थोड़ा सा हल्का गर्म हो तभी डालें, ज़्यादा तेज होने पर ठीक से मेल्ट नहीं होंगे। 5 मिनट तक लगातार चलाते हुए पका लेंगे। आप देख सकते हैं दूध थोड़ा गाढ़ा हो गया है। गैस को बंद कर देंगे। हल्का जब गर्म हो तभी हम इस पीठे को डालेंगे। अब इसमें सभी पीठा को एक एक करके डालेंगे। बहुत ज़्यादा उबलते दूध में नहीं डालना है, नहीं तो ये टूट जाएंगे। इस समय गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखेंगे। अब बहुत ही धीरे धीरे हल्के हाथों से सभी को चला लेंगे और ढक्कन लगा देंगे 5 मिनट के लिए। ये देखिए इस तरह का हो गया है, 5 मिनट हो गए हैं अब। और फिर से इसे चला लेंगे, बहुत ही केयरफुली चलाएंगे, आराम से बिल्कुल, नहीं तो ये टूट जाएंगे। और गैस के फ्लेम को लो कर देना है इस टाइम। 5 मिनट हो गए हैं। अब इस टाइम गैस को ऑफ कर देंगे। मेल्टेड गुड़ को इसमें डालेंगे ऊपर से और हल्के हाथों से फिर से चला लेंगे, बहुत ही केयरफुली। अब गुड़ डाल के भी 2 मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे पका लेंगे। इसे बनाने के लिए 15 से 20 मिनट का समय लगता है। अब आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल रेडी है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना करें, इसी तरह का रखना है क्योंकि ठंडा होने पर भी गाढ़ा हो जाता है। अगर ज़्यादा थिक हो जाएगी तो दूध ऐड कर सकते हैं। ये देखिए ठंडा हो गया है, बिल्कुल सॉफ्ट और टेस्टी बनकर रेडी है। वैसे तो ये दूध पुली ठंडा ही खाने में अच्छा लगता है।
आपका जैसा दिल करे, गरम या ठंडा, वैसा ही खाएं। इसे सर्व करते हैं। तो देखा आपने कितनी आसानी से ये पीठा बनकर रेडी हो गई है, Kheer पुली या दूध पुली। देखकर पता चल गया होगा कि ये कितना टेस्टी और सॉफ्ट बना है। I hope कि आज की ये Recipie आपको भी अच्छी लगी होगी। अच्छा लगे तो ज़रूर बनाएं और Share करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तरह तरह की Recipie देखने के लिए मेरे चैनल को और पास ही बेल बटन को प्रेस कर दे, जिससे मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूं आप तक जल्द से पहुंच जाए।
वीडियो पे बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
मिलते हैं अगले Recipie में, तब तक के लिए good bye and take care.